Question three of exercise four one point four, fill in the blanks. तो ये इसमें हमें फिल इन द ब्लैंक्स में करना है। जैसे ए में लिखा हुआ है 369 को किस नंबर से डिवाइड करें कि 369 आए। तो ये हम वन बाय वन देख लेते हैं। सबसे पहले हम ए क्वेश्चन ले लेते हैं। ए पार्ट है 369 को किस नंबर से डिवाइड करें कि 369 आए, यानी कि 369 डिवाइडेड बाय कौन सा नंबर कि 369 आए। तो हम जब किसी नंबर को वन से डिवाइड करते हैं तो वो वही नंबर आता है। जैसे हम अगर थ्री को डिवाइड करेंगे वन से तो थ्री आएगा, फाइव को डिवाइड करेंगे वन से तो फाइव आएगा, एट को डिवाइड करेंगे वन से तो एट आएगा। तो इसलिए हमें थ्री सिक्सटी नाइन को वन से डिवाइड करना है तो थ्री सिक्सटी नाइन आ जाएगा, तो हम लिखेंगे वन। ऐसे ही अगर बी पार्ट में दिया माइनस सेवेंटी फाइव को हम किस नंबर से डिवाइड करें कि माइनस वन आए, तो इसमें भी हमें जैसे मल्टीप्लिकेशन में वो प्लस माइनस के रूल्स होते हैं, इसी तरह से इसमें भी रूल्स होते हैं। डिवीजन में भी सेम रूल्स होते हैं, प्लस प्लस हमेशा प्लस होता है, यानी फिर उसके बाद माइनस प्लस हमेशा माइनस होता है, प्लस माइनस हमेशा माइनस होता है और माइनस माइनस प्लस होता है। तो ये रूल्स इसमें भी स्टैंड करते हैं। जैसे कि अभी अगर हम इसको लिखें तो हम लिख सकते हैं माइनस सेवेंटी फाइव को हम किस नंबर से डिवाइड करें कि माइनस वन आए, तो हमारा आंसर भी माइनस में आना चाहिए और हमारे पास यहाँ पर ऑलरेडी एक माइनस है। अगर हमारे पास दूसरा भी नीचे भी माइनस आ जाएगा तो ये आंसर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इसमें जैसे फोर्थ रूल फोर में है तो हमारे को यहाँ पर माइनस नहीं चाहिए, ये ऑलरेडी माइनस में है तो यहाँ माइनस हमको नहीं चाहिए, यानी हमको सिर्फ कोई नंबर चाहिए। तो 75 को किस नंबर से डिवाइड करें कि 75 आए आ, कि 1 आ जाए, तो हम 75 को 75 से ही डिवाइड करेंगे तो 1 आ जाएगा। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं 75, तो हमारा आंसर आ जाएगा 75। यानी हमने माइनस सेवेंटी फाइव को अगर 75 से डिवाइड करेंगे तो हमारा माइनस वन आ जाएगा आंसर। सी पार्ट हम देखते हैं। सी पार्ट में है minus two zero six divided by which number, तो हम लिखें माइनस टू जीरो सिक्स। अब हमको इसको किस नंबर से डिवाइड करें कि वन आए, तो हमारा एक यहाँ पर माइनस है और आंसर में माइनस नहीं है, यानी हमारे पास नीचे भी माइनस होना चाहिए, क्योंकि हमारा माइनस माइनस प्लस होता है, यानी नीचे भी माइनस ऊपर भी माइनस होगा तभी आंसर प्लस आएगा। नीचे भी माइनस का नंबर ऊपर भी माइनस का नंबर, तो यहाँ पर हमें नीचे माइनस का इंटीजर चाहिए। तो ऐसा कौन सा नंबर है जिसको 206 से को डिवाइड करें जिससे तो वन आए, तो हम 206 को 206 से ही डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, तो इसलिए हमारा आंसर आ जाएगा माइनस टू जीरो सिक्स। तो इसमें हमको दो चीज़ें देखनी है कि पहले साइन क्या आएगा और फिर नंबर क्या आएगा। जैसे अभी 87 में अगर हमें माइनस एट्टी सेवन को किस नंबर से डिवाइड करें, माइनस एट्टी सेवन को किस नंबर से डिवाइड करें कि आंसर 87 आए। यहाँ पर एक माइनस लगा है ऑलरेडी, 87 के आगे, लेकिन हमारा जो आंसर है उसमें माइनस नहीं है, यानी कि हमको दो माइनस चाहिए। तो दूसरा माइनस कहाँ आएगा, नीचे, यानी हमको जो आंसर है उसमें भी माइनस आना चाहिए। और हम डिवाइड किससे करेंगे, 87 को किससे डिवाइड करें कि 87 ही आए, 87 को हम 1 से डिवाइड करेंगे कि 87 आए, तो हम माइनस वन आंसर आ जाता है हमारा। ये आंसर आ गया माइनस वन। माइनस एट्टी सेवन को माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो 87 आएगा। तो ये हमारा आंसर डी पार्ट का हो गया। ऐसे ही ई पार्ट को अगर हमें करना है तो ई पार्ट में हम किस नंबर को 1 से डिवाइड करें कि माइनस एट्टी सेवन आए। हमारे को क्या चाहिए, माइनस चाहिए आंसर में। तो यहाँ पर एक भी माइनस नीचे नहीं है, माइनस नीचे नहीं है तो हमारे पास ऊपर माइनस होना चाहिए। तो यहाँ हम माइनस रखेंगे और किस नंबर को 1 से डिवाइड करें कि 87 आए, 87 से, तो हमारा आंसर आएगा माइनस एट्टी सेवन। इसी तरह से हम ऊपर क्या लिखेंगे, नीचे डिवाइड करें 48 से कि आंसर माइनस वन आए। अब पहले तो हमको आंसर में माइनस चाहिए, इसलिए हमको यहाँ पर नीचे माइनस नहीं है तो ऊपर माइनस चाहिए, तो इसलिए हमें माइनस से मल्टी माइनस ऊपर लिखना पड़ेगा। और 48 से किस नंबर को डिवाइड करें कि 1 आए, 48 से, तो हमारा आंसर आ जाएगा माइनस फोर्टी एट को हम 48 से डिवाइड करेंगे तो माइनस वन आ जाएगा। इसका जी पार्ट है 20 को किस नंबर से डिवाइड करें कि आंसर माइनस टू आए। तो यहाँ जो नंबर आना है वो क्या होगा और उसका साइन क्या होगा, ये हमने देखना है। तो हमारा यहाँ पर माइनस ट्वेंटी के आगे कोई माइनस नहीं लगा हुआ है, लेकिन जो आंसर है उसमें माइनस है, तो हमें नीचे माइनस चाहिए। और हम 20 को कितने से डिवाइड करें कि 2 आए, 20 को हम 10 से डिवाइड करेंगे तो 2 आ जाएगा आंसर, टेन टू या ट्वेंटी। तो हम इसमें लिखेंगे माइनस टेन। तो हमें दो चीज़ें करनी है, एक तो साइन देखना है किसका आएगा और नंबर कौन सा आएगा। ऐसे ही इसे अगर हम करें तो dash upon four is equal to minus three. तो पहले तो हमारे को आंसर में माइनस मिला हुआ है और नीचे माइनस नहीं है, तो हमें ऊपर माइनस चाहिए एक, क्योंकि जब तक एक माइनस नहीं होगा इन दोनों में से ऊपर न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर में, तब तक आंसर में माइनस नहीं आएगा, इसलिए हमको यहाँ माइनस लगाना है। और दूसरा फोर को फोर से किस नंबर को डिवाइड करें कि थ्री आए, तो फोर के फोर को थ्री से मल्टीप्लाई, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो फोर को अगर हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री आ जाएगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा माइनस ट्वेल्व। तो माइनस ट्वेल्व को अगर फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास माइनस थ्री आंसर आ जाएगा। तो ये हमारा थर्ड क्वेश्चन के सारे पार्ट्स कंप्लीट हो।